This is Vishwavijay Singh, welcome to my YouTube channel Before English. अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वो Subscribe लाइक करिए। मैं ऐसे ही English के वीडियो जो है लाता रहता हूँ और डेली वोकाबुलरी सो लाता रहता हूँ, जो कि है हमारा फॉर ऑल कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए। आज है 9 July 2020। तो पहला वर्ड देखते हैं क्या है। पहला वर्ड हमारा जो है ऑपरेशनल। ऑपरेशनल एक प्रकार का एडजेक्टिव है, इसकी हिंदी मीनिंग होती है कार्यशील, मतलब आप किसी चीज़ में एकदम लगातार काम कर रहे हैं उसी को कहते हैं कार्यशील। साइनोनिम्स है इसका ऑपरेटिंग और वर्किंग। एंटोनिम्स है इनऑपरेटिव और इनऑपरेबल। एग्जाम्पल है it keeps its price low by having low operational costs. Next हमारा है नेक्स्ट हमारा है स्पार्क। स्पार्क एक प्रकार का वर्ब है, इसकी हिंदी मीनिंग होती है बढ़ावा देना। साइनोनिम्स है इसका ट्रिगर और फायर। एंटोनिम्स है हाल्ट और स्टॉप। एग्जाम्पल है from a little spark may burst a mighty flame. Next हमारा है कैप्साइज। कैप्साइज एक प्रकार का वर्ब है, इसकी हिंदी मीनिंग होती है उलट जाना। साइनोनिम्स है इसका ओवरटर्न और अपएंड। क्या है? ओवरटर्न और अप एंड। एंटोनिम्स है इसका अपराइट और डायरेक्ट। एग्जाम्पल है I seem to capsize about every fifteen minute. Next मेरा है बैक। बैक क्या है? एक वर्ब है, इसकी हिंदी मीनिंग होती है सहारा देना। साइनोनिम्स है इसका सपोर्ट और रेयर। एंटोनिम्स है इसका फ्रंट और नावाडेज। एग्जाम्पल है it's great to be back here in Boston. Next मेरा क्या है? नेक्स्ट है आर्बिटेरी। आर्बिटेरी एक प्रकार का एडजेक्टिव है, इसकी हिंदी मीनिंग होती है विवेकाधीन। साइनोनिम्स है इसका रैंडम और एब्सोल्यूट। एंटोनिम्स है इसका रेशनल और फेयर। एग्जाम्पल है time is the arbitrary division of eternity sorry eternity. Next मेरा है कोइर। कोइर्स। कोइर्स एक प्रकार का वर्ब है, इसकी हिंदी मीनिंग होती है मजबूर करना। साइनोनिम्स है इसका पुश और ओब्लाइज। एंटोनिम्स है इसका अलाउ और एडमिट। एग्जाम्पल है you try to coerce him into say what you wanted. Next मेरा है इन्फ्यूज़, इन्फ्यूज़ एक वर्ब है, इसकी हिंदी होती है मन में बैठाना, मतलब कोई भी चीज़ आप सुने हैं उसको मन में एकदम बैठा के आप दबा के रख लिए हैं, वो होता है इन्फ्यूज़। साइनोनिम्स है इसका इंजेक्ट और फिल। एंटोनिम्स है इसका ब्लडनेस और ड्राई। एग्जाम्पल है infuse the direct flowers in boiling water. Next मेरा है अप्रोर। अप्रोर एक प्रकार का नाउन है, इसकी हिंदी मीनिंग है कोहराम, मतलब किसी चीज़ देख के एकदम कोहराम मचा दिए हैं, वो चीज़ होता है कोहराम, मतलब तहलका जिसको कहते हैं, तहलका कर दिए हैं, वो होता है कोहराम। साइनोनिम्स है इसका डिस्टर्बेंस, मतलब आप दिमाग से एकदम डिस्टर्ब हो रहे हो, मतलब कोहराम आप किसी चीज़ के लिए मचा उसी को कहते हैं। और फ्यूरी। एंटोनिम्स है इसका हस और ऑर्डर। एग्जाम्पल है the room was in an uproar. Next मेरा है नॉवेल। नॉवेल एक एडजेक्टिव है, इसकी हिंदी मीनिंग है नया। साइनोनिम्स है इसका फ्रेश और ओरिजिनल। एंटोनिम्स में है ओल्ड और ट्राइट। क्या है? Trite, T R I T E. Example है the best project is one that asks a novel question. और इस ऑडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है ब्लूम। ब्लूम एक नाउन है, इसकी हिंदी मीनिंग है सबसे अधिक ताकत की अवधि, मतलब जिस अवधि में, मतलब जिस समय में, अवधि मतलब होता है समय, जो समय आपके लिए सबसे ताकतवर हो उसी को कहते हैं ब्लूम। साइनोनिम्स है इसका फ्लावर और फ्लश। एंटोनिम्स है सिकनेस और डिसलाइन। एग्जाम्पल है bloom where you are planted. Thank you guys, आज के लिए इतना ही बस। Subscribe my channel Before English. Thank you.